नमस्कार दोस्तों और प्यारे मित्रों एस्टों सपने का मतलब अर्थ यूट्यूब चैनल पर आप सबी का स्वागत है दोस्तों सचा प्यार बहुत सारा धन खुशियां अच्छा भाग गया किसे नहीं चाहिए होता कुछ सपने ऐसे होते हैं जो कि यह सब मिलने से पहले आपको यह संकित दे देते हैं कि आपका जीवन अच्छा होने वाला है आपके जीवन में वो खुशी आने वाली है जिसकी आप कामना रखते हैं तो आज हम उन सपनों के बारे में चर्चा करेंगे जिनके आने पर आपको सच्चा प्यार मिलता है, धन मिलता है, खुशिया मिलती है, भाग्य आपका सुधरता है सपने में यदि आप घोड़े की सवारी करते हुए अपने आपको देखते हैं, तो इसका अर्थ होता है, आपको जल्दी ही अपने कारे में सफलता मिलने वाली है, आपका भाग्य उदे होने वाला है, जिसके कारण आपको धनलाब होने के पुरे योग बनेंगे सपने में यदि आप शीशे के अंदर अपने आप को निहारते या तियार होते हुए देखते हैं तो इसका अर्थ होता है कि यदि आप लड़का है या लड़की है तो आपको अपने जीवन में अपना सचा प्यार मिलने वाला है और ऐसा जल्दी ही होगा सपने में यदि आप खुद के बाल काटते हुए अपने आपको देखते है या कोई आपके बाल काट रहा है तो इसका अर्थ होता है कि आपके जीवन से कस्ट दूर होने वाले हैं और आपका अच्छा समय यानि की खुशी देने वाला समय की शुरुवात होने वाली है सपने में यदि आपके उपर हलकी बारिश गिरते हुए आप देखते हैं तो इसका अर्थ होता है कि वेपार धंदे में आपको सफलता मिलेगी और धनलाब के संकेत यह सपना देता है इसके इलावा जो लोग लव अफेर से जुड़े हुए हैं प्रेम परसंग में पड़े हुए हैं उनको प्रेम में सफलता मिलने का भी परतीक होता है ऐसा सपना देखना सपने में यदि आप पान का पत्ता देखते हैं या पान खाते हुए अपने आपको देखते हैं सपने के अंदर चंद्रमा यानि की चांद को देखना बहुत ही शुब मना जाता है, इसका आर्थ होता है कि जिससे भी आप प्यार करते हैं उससे जल्द ही आप हमेशा के लिए जुड़ जाएंगे, मिल जाएंगे, इसके इलावा सपने में चांद को देखना घर, परिवार और आपके जीवन में सुक शांती समरिधी आने का भी परतीक मना जाता है, सपने में किसी भी देवी देवता के दर्शन होना आपको बहुत ही अच्छे परिनाम देता है, ऐसा सपना बहुत ही शुब प्रवर्ती का मना जाता है, ऐसे में आपका भाग्य आपका साथ देने लगता है जीवन में खुशियां आती हैं कस्टों का निवारन होता है और जीवन में चल रही किसी भी परकार की कमी हो वह दूर हो जाती है सपने में यदि आप सांप या नाक को देखते हैं और वो आपको नुकसान नहीं पहुंचा रहा तो ऐसे में आने वाले समय में आपको बहुत अच्छी मातरा में धन की प्राप्ती होती है और तरक्की के रास्ते खुलते हैं साथ में आपका भागय भी आपका साथ देने लग शादी के योग बनेंगे जिनका विवा अभी तक नहीं हो पाया है सपने में इंद्र धनुष यानि की रेंपो देखना बहुत ही अच्छा स्वापन माना जाता है इसका अर्थ होता है धन का लाब होना इसके इलावा जीवन में खुशियां आना, सच्चा प्यार मिलना और अच्छे भागे की शुरुवात होना सपने में किसी बच्चे को हसते हुए खेलते हुए देखना भी बहुत शुब स्वापन होता है ऐसे में आपको संतान प्राप्ति के योग बनते हैं आपके जीवन में खुशियां आती हैं और कुछ अच्छा होने वाला है आपके जीवन में यहे इस बात का संकेत होता है सपने में यदि आप कंगन देखते हैं तो सपने में कंगन देखना सच्चे प्यार मिलने की एक संकेत या निशानी माना जाता है इसी परकार सपने में शादी का चूड़ा देखना आपको यह संकेत देता है कि आपको भविशे में आपका मन चाहा जीवन साथी मिलेगा तो दोस्तों ये वो कुछ सवपन होते हैं जो की बहुत शुप प्रवर्थी के होते हैं और ऐसा सपना देखने वालों को सचा प्यार मिलता है भग्य मिलता है खुशिया मिलती हैं इसके इलावा जीवन में कश्ट और कमियां दूर होती हैं और उनका जीवन खुशाल रहता है यदि आपको भी ऐसा सपना आता है तो आसे ही आपको अपने इश्वर की पूजा अर्चना करनी शुरू कर देनी चाहिए और जल्दी से जल्दी आपका मंगल हो ऐसी कामना आपको करते रहना चाहिए ऐसा करने से आपको जल्दी सपनों के परिनाम मिलते हैं तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी आज के लिए इतना ही इस वीडियो को लाइक करें शियर करें चैनल को सबस्क्राइब करें अपना ख्याल रखकें धन्यवाद